उपचुनाव, विधानसभा चुनाव और नगर निगम Shimla चुनाव में मिली एक के बाद एक हार को भाजपा भूल नहीं पाई है और हार के दुख से मुद्दा विहीन हो गई है। इसलिए अनाप शनाप बयानबाजी कर राजनीतिक रोटियाँ सेकने का काम कर रही है। कांग्रेस पार्टी पर सवाल करने से पहले भाजपा को अपना कार्यकाल अवश्य याद कर लेना चाहिए। यह बात मुख्यमंत्री के प्रधान सलाहकार मीडिया नरेश चौहान ने मीडिया से रूबरू होते हुए कही।
देखिए, बहुत बढ़िया ये हमारे लिए बड़ा सौभाग्य है कि अगर Shimla के लिए कोई बड़ा आयोजन होता है या विपक्ष के राष्ट्रीय स्तर पे जो विपक्ष के दल है, सब वो Shimla में इकट्ठा होकर एक मीटिंग करना चाहते हैं और इसके लिए जब भी अभी तो हमें ऐसी कोई जानकारी नहीं मिली है, जब आएगी हम तैयार हैं। और Shimla से पहले भी Shimla का नाता इतिहास में रहा है, Shimla समझौता बड़ी बड़ी बातें रही है, ये इसके लिए हम तैयार हैं। अगर उनका, हमारी पार्टी का, पार्टी हाईकमान का या विपक्ष के लोगों का वो चाहते हैं कि ये मीटिंग Shimla से शुरू हो, तो मुझे लगता है कि इसके पीछे एक और भी सोच है कि जिस प्रकार से हाल ही में भी जो विधानसभा के चुनाव में जिस प्रकार की लोगों ने फैसला Shimla से और हिमाचल प्रदेश से किया, तो वो अपने आप में भाजपा के राष्ट्रीय स्तर के नेता माननीय प्रधानमंत्री जी ने पूरी ताकत लगाई, प्रचार में भी लगाई और इनके सभी राष्ट्रीय नेता जो है हिमाचल प्रदेश में रहे। उसके बावजूद ये रथ यहाँ रुका इनका और वो एक बड़ा इसका मैसेज पूरे देश की राजनीति में गया है। मैं इस संदर्भ में भी इस बात को देखता हूँ कि जो इन लोगों ने ये बात कही है, तो ये बात एक ऐसे भी लगता है कि Shimla से जो, हिमाचल से जो भाजपा का रथ रुका है, वो इसको आगे बढ़ाना चाहते हैं, वो इसको राजनीतिक मुद्दा बनाना चाह रहे हैं। विपक्ष की पिछले काफ़ी समय से मैं देख रहा हूँ कि लगातार तीन हार होने के बाद हिमाचल प्रदेश में अगर आप देखें कि बाई इलेक्शंस हारे, उसके बाद विधानसभा का चुनाव हारे और फिर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन Shimla का चुनाव, जिस प्रकार से लगातार हारे देख रहे हैं विपक्ष के लोग, तो ये मुद्दे की तलाश में रहते हैं। इसमें स्वाभाविक है, जो और भी घटनाएं देख रहा हूँ मैं, चंबा की जो घटना हुई उसको किस प्रकार से राजनीतिक दृष्टि से भाजपा ने उसका राजनीतिकरण किया, वो एक मुद्दा ढूंढने की अपना तलाश रहे हैं। लेकिन हिमाचल प्रदेश के लोगों ने जिस प्रकार से अभी उनको सत्ता से बाहर किया है, मुझे लगता है इनको ये समझना पड़ेगा कि एटलीस्ट इनको इंतज़ार करना पड़ेगा, लोगों के फैसले का मान सम्मान करना चाहिए और विपक्ष को अपनी एक सकारात्मक भूमिका निभानी चाहिए। जो प्रदेश के हित की बातें हैं, मुद्दे हैं, लोगों से जुड़े हुए मुद्दे हैं, उसमें अगर जयराम जी का सहयोग रहे और राय मशवरा रहे जो लोगों के विकास से जुड़े हुए मुद्दे, तो उसको हिमाचल प्रदेश के लोग भी पसंद करते हैं और सत्ता पक्ष भी पसंद करेगा कि केवल आप विपक्ष के नाते बिना मुद्दों को मुद्दा बनाना चाहेंगे, उससे कुछ हासिल होने वाला नहीं है।
देखिए, निश्चित तौर पे हाई अलर्ट की आपने बात की है तो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन हर जगह का अलर्ट पे होता है और सारे प्रशासन जितने भी डिपार्टमेंट्स होते हैं उनको इस बात की जानकारी रहती है कि उनको हर बात के लिए तैयार रहना है, क्योंकि नेचर के साथ है तो इस बात के लिए हर जगह तैयारियाँ हैं। जहाँ भी ऐसी परिस्थितियाँ होगी उसको गंभीरता से और इमरजेंसी के हिसाब से डील किया जाएगा। जहाँ भी नुकसान हुआ है लोगों का, इसके लिए जो भी उनका नुकसान होता है या उसको भरपाई करने के लिए जो मैकेनिज़्म है वो काम कर रहा है। पुलिस है, प्रशासन है, हर लोग अपने काम में ऑलरेडी इस प्रकार के आदेश उनको दिए गए हैं कि आपको हाई अलर्ट पे रहना है और लोगों को जहाँ भी सुविधा बहाल करनी है उसके लिए आदेश सरकार के ऑलरेडी गए हुए हैं।
दरअसल ये सवाल अब तक बहाल किया जाए।
देखिए, नेचर के साथ जो नुकसान होता है वो किसी के हाथ में नहीं है, लेकिन उसको बहाल करने के लिए प्राथमिकता रहती है और सरकार और एडमिनिस्ट्रेशन पूरी तरह से अलर्ट पे हैं और ये कोशिश रहती है कि कम से कम नुकसान हो और जहाँ नुकसान हो उसकी भरपाई हो, लोगों को राहत मिलनी चाहिए, ये प्राथमिकता रहती है। अगर सड़कें रुकी हैं तो वो खुलनी चाहिए और लोगों को कहीं एडमिनिस्ट्रेशन से सहायता की ज़रूरत है उसके लिए अलर्ट होते हैं, तो ये सरकार की जिम्मेवारी रहती है और ये ऑलरेडी इस प्रकार के आदेश जो है सरकार से सभी विभागों को जा चुके हैं कि आप आने वाला जो बरसात है जो अभी शुरू हो चुका है, थोड़ा अर्ली ज़रूर है, लेकिन इसके लिए हर तरह से हर महकमा हर विभाग जो है तैयार।
आखिरी क्या कहते हैं?
देखिए, जयराम जी का जो भी बयान है वो राजनीतिक दृष्टि से दिया गया है और विपक्ष के नेताओं का ये काम रहता है, लेकिन उसमें एक चीज़ उन्होंने नहीं कही है जहाँ तक मुझे नॉलेज है कि भी वो कह रहे थे कि हमारे टाइम में ये फाइल आगे चली थी लेकिन कोई परमिशन मिली थी, ऐसा मुझे उसमें कहीं सुना नहीं है कि उन्होंने ये कहा है। लेकिन ये चीज़ें जहाँ वीरभद्र सिंह जी को प्रदेश के लोगों ने याद किया, वो राजनीति से अलग बातें हैं। ये जो मूर्ति लगाने की बात है, इसमें भावना जुड़ी होती है प्रदेश के लोगों की, और मैं समझता हूँ ये राजनीतिक दृष्टि से इस पे बयानबाजी करना उचित नहीं है। वो एक बहुत बड़ी शख्सियत थी, उन्होंने साठ साल तक प्रदेश के और देश में जो है राजनीतिक उनका कैरियर रहा, छः बार प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे और छः बार तकरीबन मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी रहे। उसके अलावा भी एक बहुत बड़ी शख्सियत थी, तो उनकी भरपाई तो हमेशा लोगों को याद रहती है ऐसे लीडर की जिन्होंने प्रदेश के लिए बहुत बड़ा योगदान दिया। और हम इसको राजनीतिक दृष्टि से नहीं देखते हैं। हमारे डिप्टी चीफ मिनिस्टर साहब ने भी कल इस बात के ऊपर अपना बयान दिया कि इस पर राजनीति नहीं होनी चाहिए और मूर्ति अभी एक बनी थी वो लगी है, आगे भी और मौका मिलेगा। और ये बिल्कुल भी जिस दृष्टि से इसमें जो है ठाकुर जयराम जी ने बयान दिया, ये बिल्कुल इस दृष्टि से इसको नहीं देखना चाहिए।
जयराम जी एक बात और कह।
मुझे लगता है उनको अपने टाइम का डेटा देखना चाहिए। मेरे पास उसका डेटा था, उसमें चार पाँच सालों में जो उनका पाँच साल का कार्यकाल था उसके हिसाब से जो कंपैरिजन था वो वहाँ छः महीने का नहीं था, उनके कार्यकाल में उससे ऊपर रहा। तो पहले स्टेटमेंट देने से पहले, मुद्दे को चुनने से पहले विपक्ष के नेता को ये ज़रूर देखना चाहिए कि उनके समय में क्या हालात थे। तो ये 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 कोई मुद्दे नहीं है। वो, वो उसकी जो परसेंटेज है जो चार सालों में है या उनके जो छः महीने का जो कार्यकाल था उससे काफ़ी कम है। लेकिन हमारी प्राथमिकता है, हम इस मुद्दे पे गंभीर हैं कि किसी को भी कानून को अपने हाथ में लेने की इजाज़त नहीं है। कानून हर वक्त अपना काम करेगा बेखूबी। आपने चंबा की घटना का जिक्र किया तो चंबा में जैसे ही हुआ वो लोग, सब लोग जिन्होंने ये मर्डर में शामिल थे उनको अरेस्ट किया गया। तो पुलिस ने और प्रशासन ने अपना काम किया। वो तकरीबन 11 लोग जो भी थे वो सब अरेस्ट हुए। कानून अपना काम कर रहा है सख्ती से। तो ये मुझे समझ नहीं आता कि वहाँ वो क्या मांग कर रहे थे। विपक्ष के नेता वहाँ गए और वो वहाँ आगे उनके घर जाने की इजाज़त चाह रहे थे, वही धारा 144 लगी थी, उसके बावजूद उनको अलाउ किया गया कि आप 20-25 लोग अगर जाना चाहते हैं तो आप जा सकते हैं, लेकिन अगर आप 400 लोगों का मॉब लेके जाना चाहते हैं तो वो, वो अलाउ नहीं किया जा सकता था। तो कानून को अपना काम करना है और कानून को किसी को अपने हाथ में लेने की इजाज़त हम नहीं दे सकते हैं। तो कानून अपना काम कर रहा है। ये विपक्ष के जो है बिना वजह के मुद्दे बनाने का एक प्रयास है। मैं समझता हूँ उनके ऊपर दबाव है। 2024 का चुनाव आने वाला है और अभी जयराम जी के ऊपर जिस प्रकार से इनको बैठाया गया है बिंदल साहब को, तो मैं समझता हूँ कि भाजपा के अंदर नेताओं में, बड़े नेताओं में आपस में दबाव जो है वो लग रहा है।
Bureau report, city channel, Shimla.
Hotel Falcon Crest Kandaghat Solan की ओर से सभी प्रदेशवासियों को मां शूलिनी पर्व की हार्दिक शुभकामनाएँ। सदर बाजार सोलन की ओर से सभी प्रदेशवासियों को मां शूलिनी पर्व की हार्दिक शुभकामनाएँ। शांडील एस्टेट सोलन की ओर से सभी प्रदेशवासियों को मां शूलिनी पर्व की हार्दिक शुभकामनाएँ। उदय एडवर्टाइजर्स सोलन की ओर से सभी प्रदेशवासियों को मां शूलिनी पर्व की हार्दिक शुभकामनाएँ।
जय माँ शूलिनी, हर हर महादेव, घर घर महादेव। हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी माता शूलिनी मेले का आयोजन किया जा रहा है तेईस, चौबीस, पच्चीस तारीख को। सभी समस्त नगर वासियों को, शहर वासियों को, गाँव वासियों को सादर आमंत्रित करती हूँ। चौबीस तारीख ग्यारह बजे डिग्री कॉलेज मंदिर पे आवें, आकर के प्रसाद ग्रहण करें। हम लोगों के लिए ये त्यौहार मेला एक मेला नहीं है, त्यौहार की तरह है। हमारी ये पारंपरिक धरोहर है माता शूलिनी मेले की, जिसे हम आगे तक ले जाने का प्रयास करते हैं। इसी तरह हर साल हर्षोल्लास से माता शूलिनी का मेला चलता रहे, माता शूलिनी की कृपा बनी रहे। मेरे सोलन शहर वासियों को, मेरे सोलन के नगर वासियों को, मेरे गांव के वासियों को, सबको मेरी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। मैं प्रिया महंत, चेला रतनी नानी, डेरा किन्नर समाज, नियर डिग्री कॉलेज। आप लोगों को सबको मेरे किन्नर समाज की तरफ से सबको खूब खूब आशीर्वाद, खूब खूब प्रणाम। आप लोगों को सादर आमंत्रित है, आइएगा और भोजन ग्रहण कीजिएगा, भंडारा ग्रहण कीजिएगा, माता का प्रसाद लेके जाइएगा।